गुड मॉर्निंग स्टूडेंट दसवीं वालों के लिए हमारा ये जो लेसन चल रहा है वो समास के ऊपर है। तो मैं यहाँ पे बता दूँ कि आगे वाले वीडियो में मैंने आपको समास की परिभाषा, समास के विग्रह, उसमें सम, उत्तर पद, पूर्व पद किसे कहते हैं, समास, समस्त पद, सामासिक शब्द किसे कहते हैं वो बताया, संधि और समास का अंतर बताया, समास के छह भेद, उसमें से आगे वाले वीडियो में हमने दो भेदों की चर्चा की, जैसे कि एक अव्ययीभाव समास और दूसरा हमने देखा तत्पुरुष समास। अब बच्चों, इस वीडियो में हमारे आगे वाले समास का जो तीसरा भेद है वो है कर्मधारय समास, ठीक है। तो यहाँ पे पहले परिभाषा को देख लेते हैं। जिस समास में दोनों पदों में विशेषण, विशेष्य अथवा उपमेय उपमान का संबंध होता है उसे कर्मधारय समास कहते हैं। विशेषण विशेष्य, तो मैं आपको उसकी परिभाषा बता दूं कि विशेष्य किसे कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द को विशेष्य कहते हैं। ध्यान दीजिएगा बच्चों, संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता। विशेष्य किसे कहते हैं? संज्ञा, या वो मैंने आपको बताया था, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जगह का नाम, ठीक है। सर्वनाम, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द को सर्वनाम कहते हैं। उसकी विशेषता दर्शाने वाले शब्द को क्या कहते हैं? विशेष्य। अथवा उपमेय उपमान का संबंध होता है, ठीक है, उसे कर्मधारय कहते हैं। अब उदाहरण के द्वारा इस परिभाषा को ज़्यादा समझेंगे बच्चों। अब यहाँ पे ये जो है ये विशेषण विशेष्य संबंध, यानी कि यहाँ पे उदाहरण पहले दे, समस्त पद यानी समास युक्त शब्द कौन सा है? लाल मणि। मणि क्या है? विशेषण। लेकिन मणि कैसी है? लाल है। तो ये मणि की विशेषता दर्शाने वाला शब्द कौन सा है? ये लाल। तो लाल क्या हुआ? विशेष्य, ठीक है। तो यहाँ पे उसका विग्रह करें तो लाल है जो मणि, ठीक है। तो यहाँ पे विशेषण विशेष्य, मणि है ये विशेषण है और मणि की विशेषता दर्शाने वाला लाल नाम का ये जो शब्द है वो विशेष्य है। तो सबसे पहले विग्रह करेंगे तो विशेष्य शब्द का इस्तेमाल करेंगे, लाल है जो मणि, ठीक है। अब यहाँ पे कर्मधारय में सबसे ज़्यादा क्या इस्तेमाल होता है? है और जो। यहाँ पे महाराज, ठीक है। अब यहाँ पे राजा, लेकिन कैसा है राजा? ये विशेषण शब्द है, तो उसकी विशेषता दर्शाने वाला शब्द महा, महा यानी महान। तो यहाँ पे विशेषण शब्द राजा और विशेष्य शब्द महान, लेकिन महान शब्द को विग्रह करेंगे तब आगे लेंगे, महान है जो राजा, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे महादेव, महादेव तो देव, देव ये विशेषण है, लेकिन विशेषण की विशेषता दर्शाने वाला शब्द महा, महा यानी बड़ा, महान। देव कैसे हैं? महान। तो देव है तो यहाँ पे सबसे पहले महान है जो देव, समझ में आया? महान है जो देव। तो यहाँ पे ये विशेषण और विशेष्य के संबंध के उपलक्ष्य में सामासिक युक्त शब्द का विग्रह किया गया है। जैसे लाल मणि, मणि कैसी है? लाल। महाराज, राजा कैसे हैं? महान। महादेव, देव कैसे हैं? महान। ठीक है, बिल्कुल उसी प्रकार से भी यहाँ पे देखेंगे समस्त पद उपमेय उपमान संबंधी। वो मैंने आपको उदाहरण बताया था कि सीता का मुख चंद्र के समान है। ठीक है, उसमें उपमेय उपमान साधारण धर्म उपमावाचक शब्द आपको याद होगा। सीता का मुख, मुख कैसा है? चंद्र के समान। उपमेय उपमान, मुख उपमेय चंद्र उपमान। ठीक है, मुख की तुलना चंद्र के समान की, याद आया कुछ? तो वही उपमेय उपमान के बीच का संबंध यहाँ पे है। देखो शशि मुख, मुख कैसा है? शशि के समान, शशि के समान मुख। देखो आई ना वही बात, शशि यानी चंद्र, चंद्र के समान मुख, मुख कैसा है? चंद्र के समान। कर कमल, हम्म, कर कमल, कमल के समान कर, कर यानी हाथ, हाथ कैसे हैं? कमल के जैसे, कमल के समान कर, कमल के समान हाथ। तो यहाँ पे उपमेय, चलो एक बात बताओ बच्चों, यहाँ पे शशि मुख, ठीक है, तो मुख की तुलना शशि यानी चंद्र के समान, तो मुख क्या है? उपमेय। शशि क्या है? उपमान। यहाँ पे कर कमल, तो यहाँ पे कमल की तुलना, कर की तुलना कमल के साथ हुई, कर यानी हाथ, हाथ की तुलना कमल के साथ हुई है, तो यहाँ पे कर उपमेय, कमल उपमान। घन श्याम, तो घन के समान श्याम, यानी यहाँ पे घन श्याम यानी तो घन, घन के समान श्याम, यानी घन यानी बादल, बादल के जैसा काला। ठीक है, तो यहाँ पे घन, घन क्या होगा? घन यानी बादल, बादल के जैसा काला। श्याम, श्याम उपमेय, उपमान क्या है? घन। ठीक है, तो यहाँ पे इस वीडियो में हमने क्या देखा बच्चों? कर्मधारय समास। तो कर्मधारय समास किसे कहते हैं? विशेषण विशेष्य, जैसे कि संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले, संज्ञा यानी किसी व्यक्ति वस्तु स्थान का नाम, उसकी विशेषता बताने वाले शब्द को विशेष यहाँ पे क्या कहते हैं? विशेष्य कहते हैं। उपमेय उपमा मैंने आपको उदाहरण बताया, सीता का मुख चंद्र के समान है, तो मुख क्या है? उपमेय, और उस मुख की तुलना चंद्र के समान, तो वो उपमान है। ठीक है, यहाँ पे मैंने उदाहरण आपको बताए, मणि कैसी है? लाल।
ये क्या है? विशेषण, मणि विशेषण है। लाल क्या है? विशेष्य। महाराज, राज, राजा क्या है? विशेषण। और महान क्या है? विशेष्य। महादेव, देव देव नाम का शब्द क्या है? विशेषण। देव कैसे हैं? महान क्या है? विशेष्य। उपमेय, उपमान, संबंध। यहाँ पे शशि मुख मुख क्या है? उपमेय। मुख कैसा है? शशि यानी चंद्र के समान। उपमान। कर कमल, कर यानी हाथ हाथ। तो कर नाम का शब्द शब्द उपमेय। उसकी तुलना किसके साथ हुई है? कमल के साथ। कमल शब्द क्या है? उपमान। घनश्याम, बादल के जैसे काले। ठीक है? तो यहाँ पे उपमेय और उपमान। तो ये यहाँ पे मैंने आपको कर्मधारय समास किसे कहते हैं वो बताने का प्रयास किया है। नेक्स्ट वाले वीडियो में बच्चों देखेंगे कि द्विगु समास किसे कहते हैं। Thank you.